Hello student, free Indian coaching में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में आपको पर्यावरण अध्ययन, जो कि आपका हिंदी माध्यम है, तो जो आपको वर्कशीट मिली है इसका पूरा सॉल्व बताया जाएगा पर्यावरण अध्ययन का। यदि इसके पहले आपने मैथ्स या फिर इंग्लिश वाले वीडियो नहीं देखे हैं जिसमें कक्षा पाँचवीं की वर्कशीट को सॉल्व कराया गया था, तो वो वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप चेक कीजिए, मिल जाएगी। या फिर वीडियो के लास्ट में आपको इस स्क्रीन पर एक वीडियो शो होगा, उस पर क्लिक कर दे तो आप पूरी प्लेलिस्ट पर जा सकते हो, सभी आपके जो भी वर्कशीट है सभी का सॉल्यूशन मिलेगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें आपको पर्यावरण कक्षा पाँचवीं का सॉल्व मिलेगा, इसलिए आप चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में यार बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं प्रश्न क्रमांक एक से। तो प्रश्न क्रमांक एक को देखिए, आप केवल एक शब्द में उत्तर देना है और आपको थोड़ी राइटिंग पर यहाँ ध्यान नहीं देना है, क्योंकि ये जिसकी काफ़ी है उसने यहाँ पर उसकी राइटिंग ठीक नहीं आती है, लेकिन मैं आपको अच्छे से लिखकर बताऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, किसी ऐसे पक्षी का नाम लिखो जिसकी आंखें सामने की तरह होती हैं, तो उसका नाम होगा उल्लू, ठीक है। और आप देखिए सेकंड, आपके घर में कांसे से बनी कौन कौन सी चीज़ें हैं, तो यार ये तो मुझे नहीं पता है आपके घर में कांसे की कौन कौन सी चीज़ें हैं, लेकिन मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बता देता हूँ कि ये ये, ये चीज़ें हो सकती हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, देखो फर्स्ट का आंसर आपका उल्लू था, तो इस प्रकार लिखना था। और सेकंड में आपको बताना था कांस, थाली, लोटा, मटका आदि, ये सब कांसे की हो सकती हैं आपके और आपके पास जो भी चीज़ें हैं वो भी लिख देना, ठीक है। तो देखिए अब प्रश्न क्रमांक दो, प्रश्न क्रमांक दो में आप देखिए, आपको सोचिए एवं उत्तर दीजिए, आपको सोचना है, इसके बाद में उत्तर देना है। तो देखिए, पानी में डालने पर लोहे की खील है जो वो पानी में डूब जाएगी, लेकिन कटोरी तैरने लगती है या फिर तैरेगी, ऐसा क्यों होता है, आपसे ये पूछा गया है। तो देखिए इसका आंसर, ये रहा आंसर। जब हम लोहे की खील को पानी में डालते हैं तो खील द्वारा हटाए गए जल का भार उस वस्तु के बराबर होता है, जबकि कटोरी के द्वारा हटाए गए पानी का भार उसे ऊपर की ओर उछालता है या फिर उछालती है, इस प्रकार वह तैरने लगती है। तो ये आंसर था आपका। इसके बाद इसका वाह देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप तालिका को देखिए और कारण बताइए, किसी किले में बनाई व्यवस्था और बनाए जाने का कारण। तो यहाँ पर फर्स्ट दिया है बड़े बड़े बुर्ज और उसमें छेद और बावड़ी और हौज। तो यहाँ पर आपको लिखना था, पहले में लिखना था आपको क्योंकि सिपाहियों को छुपकर हमला करने में मदद मिलती है, और दूसरे में लिखना था प्रजा के हित के लिए सीढ़ियों से निर्मित। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक तीन। प्रश्न क्रमांक तीन में दिया गया है तीन गमले आ बा और सा धूप में रखे गए हैं। तीनों गमलों आ बा सा में किसी एक किस्म के बीज मिट्टी में दबा दिए गए हैं। गमला आ में पानी प्रतिदिन डाल रहे हैं, गमला बा में पानी सात दिन बाद डाला गया, गमला सा में पानी डालना भूल गए तो चित्र का अवलोकन करिए और उत्तर बताइए। तो ये आपका गमला आ, बा और सा था। ठीक है, तो प्रश्न आपसे किया गया है कि किस गमले में अंकुरण तेजी से हुआ, तो इसका आंसर आपका होगा गमले आ में अंकुरण तेजी से हुआ। आप देख लीजिए यहाँ पर गमले आ में अंकुरण तेजी से हुआ। इसके बाद में देखिए आप सेकंड, तो यहाँ पर पूछा गया कि अंकुरण के लिए आवश्यक परिस्थितियाँ कौन-कौन सी हैं, तो इसका आंसर होगा उपजाऊ मिट्टी में बीज बोना। आप अच्छे से देख लीजिए या फिर आप लिख लीजिए, उपजाऊ मिट्टी में बीज बोना। इसके बाद आगे देखते हैं, तो यहाँ पर प्रश्न क्रमांक चार में चार्ट दिया गया है। बार चार्ट को देखिए और उत्तर दीजिए किसी दीजिए कि 20 साल में क्या बदलाव आया। यह प्रश्न पूरी तरह प्रमाणित नहीं है, केवल अभ्यास के लिए दिया गया है। ठीक है, 20 सालों में बदलाव क्या क्या आए सन 2000 से लेकर सन 2020 तक, तो ये ग्राफ के द्वारा दिया गया है। अब आपको दो क्वेश्चन इनसे किए जाएंगे तो उनके आंसर बताना है। तो यहाँ पर देख लीजिए, आ नंबर का आपसे क्वेश्चन किया गया है, उपले और लकड़ी का उपयोग कम क्यों हुआ है, तो इसका आंसर देख लेते हैं। ये रहा आपका आंसर, उप-, उपले और लकड़ी का उपयोग इसलिए कम हुआ है क्योंकि वर्तमान समय में लोग जंगलों को काटते जा रहे हैं एवं जानवरों के लिए चरने के लिए पर्याप्त मात्रा में घास नहीं हो पा रही है। तो इसका आंसर था, आप लिख लीजिए। इसके बाद देखते हैं इसका बा, तो यहाँ पर क्वेश्चन है एलपीजी और बिजली का उपयोग क्यों बढ़ा है। आंसर होगा वर्तमान समय में एलपीजी और बिजली का उपयोग इसलिए बढ़ा क्योंकि एलपीजी और बिजली इन सभी मानदंडों के अनुरूप हैं, जिसके कारण यह बहुसंख्य औद्योगिक अनुप्रयोग के लिए आदर्श ईंधन सिद्ध होता है। तो ये आपका आंसर था बा का। तो आपने देख लिया, आ का भी हो गया, देखिए प्रश्न क्रमांक चार का, और यहाँ पर बा का भी हो गया, तो आपने लिख लिया होगा। अब देखिए प्रश्न क्रमांक पाँच। प्रश्न क्रमांक पाँच में देखिए, निम्नलिखित संकेतों को पहचान कर संकेत की मदद से विद्यालय से घर पहुंचने का नक्शा बनाइए। तो इस प्रकार आपको एक नक्शा बनाना था, तो आप बना लेंगे। आशा करता हूं मैं आप लोग आराम से इन संकेतों का उपयोग करके आराम से इस प्रकार एक नक्शा बनाना है। ठीक है, इसके बाद आगे देखिए, तो यहाँ पर नीचे दिए गए पोस्टर को देखकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देना है। सीमित भंडार है, इसमें अपने बच्चे के लिए बचाएं। ठीक है, अब देखिए प्रश्न, इससे किस पदार्थ के संरक्षण की जानकारी मिल रही है? तो इसका आंसर होगा इसमें पेट्रोल के संरक्षण की जानकारी मिल रही है। आप आंसर भी देख सकते हो, ये रहे दोनों आंसर। इसमें पेट्रोल के संरक्षण की जानकारी मिल सकती है या फिर जानकारी मिल रही है। और इसका सेकंड क्वेश्चन था कि ट्रैफिक लाइट में गाड़ी रोकने पर इंजन बंद करने के क्या फ़ायदा होता है? तो देखिए इसका आंसर था ट्रैफिक लाइट में गाड़ी रोकने पर इंजन बंद करने से तेल का संरक्षण हो जाता है। तो दोनों क्वेश्चन आप लिख लीजिए प्रश्न क्रमांक पाँच के।
इसके बाद तो यहाँ पर आपको प्रोजेक्ट वर्क दिया गया है। तो यहाँ पर आप प्रश्न क्रमांक फर्स्ट को देख लिए, देख लीजिए। आप अपने घर में पाए जाने वाली चीज़ों की सूची बनाइए या तैयार करके देखिए और इस प्रोजेक्ट को निम्न बिंदुओं के अनुसार पूरा कीजिए। तो ऐसी चीज़ें जो पानी में तैरती हैं या फिर तैर सकती हैं, तो वो लिखना है यहाँ पर। तो देखिए इसका आंसर, ये रहा आपका आंसर प्लास्टिक। ठीक है, यहाँ पर देखिए प्लास्टिक की प्लेट, स्टील की थाली और आम, सेब, संतरा, नींबू, स्टील की प्लेट आदि, ये सब चीज़ें तैर सकती हैं। इसके बाद देखिए इसका सेकंड प्रश्न है, ऐसी चीज़ें जो पानी में डूब जाती हैं, तो देखिए इसका आंसर पाँच रुपये का सिक्का, दस रुपये का सिक्का, की कील हो गए, हथौड़ा हो गया, अब हम लोहे की वजनदार वस्तुएं आदि ये सब डूब जाती हैं। इसके बाद देखिए थर्ड, ऐसी चीज़ें जो पानी में कभी तैर सकती हैं कभी डूब डूब जाती हैं और पता कीजिए कि ऐसा क्यों हो हुआ होगा। ऐसी चीज़ें जो पानी में कभी तैर सकती हैं और कभी डूब जाती हैं, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि भार कम ज़्यादा होता रहता है। किसी भी चीज़ का भार अधिक होता है, किसी का कम होता है। कम होता है तो वो तैराती है और ज़्यादा होता है तो डूब जाती है, यही कारण है इसका। अब देखिए फोर्थ, नींबू या फिर अंडा। नींबू अंडा चीज़ें जो पानी में डूबती हैं पर नमक में मिलाने पर तैरने लगती हैं, क्यों? इसको अपने अनुसार लिखना है। और इसके बाद देखिए इन अवलोकनों के आधार पर आप किसी किसी निष्कर्ष पर पहुँचे हैं, मतलब आप किस निष्कर्ष पर पहुँचे हैं, तो इसके अनुसार आपको लिखना है या आपको स्वयं करना पड़ेगा। इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक छः, कृपया घर में यह प्रयोग करके देखिए और अपने अवलोकनों को सरणी बनाइए। तो ये भी प्रयोग आपको करना पड़ेगा घर पर, लेकिन आप यहाँ पर देखिए यदि आप प्रयोग करते हो कि संतरा बिना छिले का पानी की बाल्टी में तैरना, यानी कि संतरा जो बिना छिला है वो पानी में तैरता है तो तैरता है, अवलोकन है तैरता है, और ऐसा क्यों हुआ? संतरे का घनत्व है जो पानी से कम होता है। ठीक है, और यहाँ पर देखिए छिला हुआ संतरा का पानी में तैरना, तो तैरता है, छिला हुआ संतरा का घनत्व पानी से कम होता है। नींबू का पानी में तैरना, तैरता है, यह अवलोकन है, और नींबू का घनत्व पानी से कम होता है, जब तो तैर रहा है भाई। इसलिए देखिए सेब फल का पानी में तैरना, तैरता है, सेब फल का घनत्व पानी से कम होगा तभी तो तैरता है, अधिक होता तो पूर्ण नहीं तैरता। तो आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। इस प्रकार के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भाई अपने दोस्तों में से शेयर जरूर कर दीजिए। आप व्हाट्सएप फेसबुक का यूज करते होंगे, उसी के द्वारा आप शेयर कर सकते हो। Thank you.